अगर आप हर समय जप करते रहते हैं, चलते फिरते बोल बोल कर या मन में, तो आपके जीवन में बहुत ही विचित्र घटनाएं घटित होगी। मैं आपको बता दू कि ओम नमह शिवाय मंत्र भगवान शिव का प्रिय मंत्र है। ओम नमह शिवाय एक ऐसा मंत्र है जैसे रेगिस्तान में पानी। शिव गुरूओं के गुरू आदि गुरू हैं। जब आप भगवान शिव की उपासना करना शुरू करते हैं, तो आपको किसी सच्चे गुरू की प्राप्ती सबसे पहले होती है। और जो व्यक्ति ओम नमह शिवाय मंत्र का जाप श्रद्धा से करता है, उसे भगवान शिव की कृपा प्राप्त होती ही होती है। ओम नमह शिवाय मंत्र जाप करने से आपकी आर्थिक स्थिती सबसे पहले मजबूत होती है। इच्छाएं पूरी होनी शुरू हो जाती है। साथ ही इस मंत्र से आपको भगवान शिव के दर्शन भी प्राप्त होते हैं। यह मंत्र आपके आज्या चक्र को जागरित करता है और आपको सुक्ष्म जगत को देखने का रास्ता दिखाता है। जब आप परेशानियों में फंसे होते हैं तब यह मंत्र आपको रास्ता दिखाने का काम करता है। साथ ही जो व्यक्ति ओम नम शिव का मंत्र का जाप करता है। और हनुमान जी महाराज भगवान शिव के ही ग्यारहवे रुद्र अवतार हैं जिस कारण आपको दोनों की ही क्रिपा प्राप्त होती है। और मां जगदंबा, मां दुर्गा की कृपा आपको प्राप्त होती है. ओम नमह शिवाय मंत्र जाप से कोई भी ग्रह बाधा हो, वह शांत हो जाती है. जब आप भगवान शिव की उपासना करना शुरू कर देते हैं, तो भगवान शिव ही आपको रास्ता दिखाते हैं. ओम ओम नमह शिवाय मंत्र का निरंतर जब करने से आपको वाक सिध्धि प्राप्त होती है. आप जो भी बोलते हैं, वह सच होना शुरू हो जाता है. अगर आप ओम नमह शिवाय मंत्र का शीग्र चमतकार देखना चाहते हैं, तो आपको एक जगह पर बैठकर 51 माला या लगात दो घंटे ओम नमह शिवाय मंत्र का जाप करना होगा. अन्यथा आप चलते फिरते ओम नमह शिवाय मंत्र का जाप करके भी चमतकार देख सकते हैं, और भगवान शिव की कृपा प्राप्त कर सकते हैं.